हेलो फ्रेंड्स, ओम नमः शिवाय। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये acidic and alkaline hydrolysis of ester. अब आपको पता होगा एस्टर का जनरल फॉर्मूला क्या होता है, R C O R dash, this is represent general formula of ester. इस तरह से लिखते हैं हम एस्टर को, ठीक है। Here R and R dash group are different, ये ग्रुप कुछ और होगा, ये ग्रुप कुछ और होगा, सेम नहीं होंगे ये, ठीक है। तो ये बात रखना। अब देखो Acidic हाइड्रोलिसिस, Acidic हाइड्रोलिसिस आपको पता है एच पॉजिटिव के प्रेजेंस में होगी या फिर एच थ्री ओ पॉजिटिव ले लो, एसिड के प्रेजेंस में होगी, मतलब Acidic मीडियम के प्रेजेंस में होगी। तो जब भी याद रखना एस्टर की, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है तभी बोल रहा हूँ, ठीक है। एस्टर की जब भी आप Acidic हाइड्रोलिसिस करते हो ना, तो आपके पास पता क्या बनता है, आपके पास बनता है कार्बोक्सिलिक एसिड। यहाँ पे कोई भी कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा, ठीक है, एंड साथ में बनता है अल्कोहल। बट जब आप एस्टर की एल्केलाइन हाइड्रोलिसिस करते हो, ओ एच नेगेटिव का मतलब है बेसिक एल्केलाइन हाइड्रोलिसिस बोलो या बेसिक, ठीक है, बेसिक हाइड्रोलिसिस करोगे तो आपके पास क्या बनेगा, ये आयन बनेगा, R C O O negative carboxylate ion बनेगा, प्लस साथ में क्या बन जाएगा, जैसे अल्कोहल यहाँ पे बना वैसे यहाँ पे अल्कोहल बनेगा। बट ये याद रखना कि यहाँ पे जब Acidic हाइड्रोलिसिस होगी एस्टर की तो आपके पास कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा, जब एल्केलाइन हाइड्रोलिसिस होगी तो कार्बोक्सिलिक एसिड का आयन बनेगा, ठीक है। अब जैसे मैंने यहाँ पे एग्जाम्पल शो करने के लिए लिया है एस हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर का, तो जैसे यहाँ पे ये, ये क्या है, ये है इथाइल एसीटेट। देखो जब भी नाम पढ़ते हो ना आप तो ये वाला सबसे पहले पढ़ा जाता है, ये क्या है, C two H five ethyl, इसको बोलते हैं इथाइल, ठीक है। और ये C H three C O negative C O ये बच गया, ये क्या है, एसीटेट, एसिटिक एसिड का ही आयन है नहीं ये C H three C O negative. तो इसको क्या पढ़ेंगे हम, सबसे पहले इसको पढ़ेंगे इथाइल, then after ये C H three C O को क्या पढ़ते हैं हम, एसीटेट, तो इथाइल एसीटेट, ठीक है। अब इसकी हाइड्रोलिसिस कौन सी हाइड्रोलिसिस है ये, अगर आपको ऐसा पूछा जाए कि ये कौन सी हाइड्रोलिसिस है तो आप क्या बता देंगे, ये Acidic हाइड्रोलिसिस है, एच पॉजिटिव की प्रेजेंस में हो रही है। अगर ओ एच नेगेटिव होता है यहाँ पे तो कौन सी होनी थी, एल्केलाइन हो जानी थी। अब आपको पता है Acidic हाइड्रोलिसिस होगी किसकी, ये क्या है, एस्टर है, एस्टर की Acidic हाइड्रोलिसिस देती है आपको क्या, कार्बोक्सिलिक एसिड, मतलब यहाँ पे कार्बोक्सिलिक एसिड की जगह क्या बनेगा, C H three C O H acetic acid बन जाएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे सी एच थ्री है ना ग्रुप, ठीक है, तो C H three C O H बन गया, प्लस साथ में आपको पता है अल्कोहल, अल्कोहल बन जाता है C two H five O H alcohol बन गया, ठीक है। सिमिलर वे में आप एल्केलाइन का भी एग्जाम्पल ले लेते हैं, sodium hydroxide represent alkaline medium, ठीक है, एल्केलाइन मीडियम में कर रहे हैं हम इसका हाइड्रोलिसिस। तो जब हम इथाइल एसीटेट की एल्केलाइन हाइड्रोलिसिस करेंगे तो हमारे पास क्या बनता है, एसीटेट बनता है। देखो ये बना, बट यहाँ पे जैसे सोडियम है ना तो सिंपल क्या बन जाएगा, सोडियम एसीटेट बन जाएगा, C H three C O O negative plus N A positive भी लिख सकते हैं हम इसको। तो इसको क्या पढ़ते हैं हम, सोडियम एसीटेट, ठीक है। एंड साथ में क्या बन जाएगा, आपको पता है अल्कोहल तो दोनों केसेस पे बनेगा, तो ethyl alcohol. Now mechanism most important, इसका क्वेश्चन आता है विद मैकेनिज्म से आएगा कि what is acidic and alkaline hydrolysis of ester and also give their mechanism. साथ में मैंने एक नोट लिखा है यहाँ पे, इसको पढ़ लो।
Alkaline hydrolysis of ester is irreversible in nature. Irreversible and reversible आपको पता होना क्या होती है, ठीक है, बता नहीं रहा हूँ। तो एल्केलाइन हाइड्रोलिसिस क्या है आपकी एस्टर की, इरिवर्सिबल है। Whereas in hyd because in hydrolysis of ester, जब आप एस्टर की हाइड्रोलिसिस करते हो एल्केलाइन मीडियम पे, ओ एच नेगेटिव पे, ठीक है, जब एल्केलाइन मीडियम पे आप हाइड्रोलिसिस करते हो एस्टर की, there will be the formation of carboxylate ion. आपको पता है कार्बोक्सिलेट आयन बनता है और अल्कोहल बनता है, तो there will be formation of carboxylate ion. अब आपको पता होगा कि carboxylate ion is more stable. क्यों स्टेबल है carboxylate ion? Because it will for its resonating structure, it will form two resonating structure and they are more stable. They are stable because when we can draw the resonating structure of carboxylate ion, uh, we, uh, see that there is a separation of charge, negative charge in both the oxygen atom. That's why, uh, the carboxylate ion is more stable. ठीक है, hence the acid and alcohol do not, जो आपका कार्बोक्सिलेट आयन बना और जो अल्कोहल है तो वो कभी भी रिएक्ट नहीं कर, करेंगे बैक। इसका बोलने का ये मतलब है कि जैसे आपका एस्टर था R C O O R dash, ठीक है, जब आप इस आपने इसकी कर दी एल्केल, एल्केलाइन हाइड्रोलिसिस कर दी ओ एच नेगेटिव के प्रेजेंस में, तो आपके पास क्या बन गया, R C O O negative बन गया, एक कार्बोक्सिलेट आयन बनता है आपको पता है, और एक क्या बन जाता है आपके पास अल्कोहल बन जाता है, एक अल्कोहल बन गया, ठीक है, ये बन गया। अब नाउ ये कार्बोक्सिलेट आयन है, देखो इसका जब आप रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हो तो R single C double bond O और सिंगल ओ नेगेटिव, एक पे नेगेटिव है ना ऑक्सीजन पे, तो एक तो डबल बॉन्ड क्योंकि कार्बन की चार वैलेंसी हमें चार पूरी करनी है, एक दो डबल बॉन्ड बन गया, और ये सिंगल बॉन्ड इसलिए बना क्योंकि दो इलेक्ट्रॉन यहाँ के यहाँ को चले गए हैं, ठीक है, इसके पास छह इलेक्ट्रॉन हो गए हैं अब छह, और साथ में नेगेटिव चार्ज है एक पे। तो जब दूसरा रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर इसका ड्रॉ करेंगे तो दूसरा कैसे बन जाएगा, उल्टा बस इस पे लगा दो छह इलेक्ट्रॉन और नेगेटिव चार्ज इस वाले ऑक्सीजन पे लगा दिया हमने, और साथ में इस वाले ऑक्सीजन डबल बॉन्ड बन गया ये, ठीक है। तो ऐसे करके तो ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर पे आप देख रहे होंगे कि इस वाले ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज था, then after इस वाले ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज आ गया। So there is a separation of negative charge on the both oxygen atom, hence these carboxylate ion are more stable. तो ये कार्बोक्सिलेट आयन क्या हो गया, बस स्टेबल हो गया। तो जब ये स्टेबल हो गया ना, तो जो चीज स्टेबल होती है, अब आपके पास दुनिया में बंदे के पास पैसा, आजकल बंदे ऐसे मानते हैं कि जिसके पास पैसा होता है उसके पास ही पावर होती है। तो अगर आपके पास पैसा है तो आपके पास मतलब समझ लो कि आप स्टेबल हैं, आप कुछ भी कर सकते हैं, क्योंकि पैसा ही आजकल में भी सब कुछ है बंदों के नज़रिए में, मैक्सिमम बंदे ऐसा सोचते हैं, ठीक है। तो वैसे ही जैसे इसके पास ये स्टेबल हो गया तो अब ये कभी भी इसके, इसके साथ रिएक्ट करेगा नहीं। तो जब रिएक्ट नहीं करेगा ये दोनों, तो ये दोनों अगर रिएक्ट करते तुम्हारे पास क्या बन जाना था, ये बन जाना था, बट ये दोनों अब क्या करेंगे, रिएक्ट ही नहीं करेंगे, क्योंकि ये क्या है, स्टेबल है। और स्टेबल चीज़ तो पता है आपको रिएक्टिविटी स्टेबल, स्टेबल चीज़ की क्या होती है, कम होती है। तो ये, ये इसका बोलने का मतलब कि ये R C O negative plus R dash O H ये रिएक्ट नहीं करेंगे कुछ भी, ये ये नहीं बनेगा उल्टा, ठीक है। इसका बोलने का मतलब होता है irreversible, hence alkaline hydrolysis irreversible. Irreversible का मतलब है कि ये डबल हेडेड नहीं होगा, फिर ये सिंगल ही एरो से रिप्रेजेंट की जाएगी, क्योंकि जब ये चीज़ रिएक्ट करेगी आर एस्टर की एल्केलाइन हाइड्रोलिसिस करेंगे हम तो कार्बोक्सिलेट आयन बनेगा, बट ये कार्बोक्सिलेट आयन इस आर डैश ओ एच के साथ रिएक्ट करके वापिस ये नहीं बनाएगा, ये इरिवर्सिबल प्रोसेस होगी, इरिवर्सिबल प्रोसेस। बट जब हम acidic acidic hydrolysis करेंगे एस्टर की तो वो क्या होगी, रिवर्सिबल होगी। रिवर्सिबल का बोलने का मतलब है कि ये जो आपका बना, ये की थी ना हमने Acidic हाइड्रोलिसिस, तो ये जो बना आपके पास कार्बोक्सिलिक एसिड एंड अल्कोहल, ये दोनों फिर से रिएक्ट बैक करके एस्टर बना देंगे, ठीक है। बट जब एल्केलाइन करेंगे तो ये कार्बोक्सिलेट आयन बनेगा, तो ये दोनों रिएक्ट बैक करके इसको नहीं बनाएँगे, ये बोलने का मतलब है, ठीक है। अब नाउ हम करते हैं इसका मैकेनिज्म, ठीक है। तो मैकेनिज्म कर लेते हैं, then after ये है आपका mechanism, mechanism of alkaline hydrolysis of ester. Now आपको पता है मैं बिल्कुल इजी है ये गाइस, कुछ भी नहीं है इसमें, ठीक है। आपने ये नहीं सोचना कि यार पढ़ाई टफ है, कुछ नहीं है, काफ़ी इजी है अगर आपको समझ आ जाए, ठीक है। काफ़ी इजी से बता रहा हूँ आपको। आपको पता है एस्टर का फॉर्मूला मैंने आपको बताया R C O O R dash, ठीक है। R and R dash are different, ये याद रखना, ठीक है। तो एस्टर को मैं कैसे लिख सकता हूँ, इस वे में लिख सकता हूँ ना, R single C double bond O single O और आर डैश। देखो कार्बन की चार वैलेंसी पूरी करनी होती है, एक दो तीन चार कर दी हमने पूरी, ठीक है। इस ऑक्सीजन के ऊपर क्या है, चार इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। नाउ अब हमने क्या करनी है, एल्केलाइन का कर रहे हैं mechanism study, alkaline hydrolysis of ester, hydrolysis of ester का क्या कर रहे हैं हम, मैकेनिज्म स्टडी कर रहे हैं। यहाँ पे मैंने लिख दिया मैकेनिज्म, ठीक है। तो मैकेनिज्म स्टडी करें। अब आपको पता है एल्केलाइन हाइड्रोलिसिस किसके प्रेजेंस में होती है, ओ एच नेगेटिव के प्रेजेंस में होती है, ठीक है, ये क्लियर हो गया। अब आपको पता है ये कार्बन क्या होता है, डेफिशिएंट होता है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है, पॉजिटिव चार्ज होता है इस पर। तो ये जो इलेक्ट्रॉन रिच स्पीसीज है वो एच नेगेटिव है, तो ये नेगेटिव से पॉजिटिव की ओर एरो जाता है, और ये ओ एच नेगेटिव कहाँ पे अटैक करेगा, इस पर अटैक करेगा, जैसे न्यूक्लियोफाइल करता था अटैक, ठीक है, वैसे ये ओ एच नेगेटिव इस पार्शियल पॉजिटिव चार्ज के ऊपर, जो कार्बन के ऊपर है पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, इस कार्बन के साथ जो है रिएक्ट करेगा। अब इस कार्बन के साथ रिएक्ट करेगा तो जब ये इसके साथ रिएक्ट करेगा तो यहाँ पे पाँच बॉन्ड बन जाएँगे, एक दो तीन चार, और ये एक इसका भी आएगा। बट हमें तो पता है कि कार्बन की चार वैलेंसी होती है, तो ये जो इलेक्ट्रॉन होंगे फिर आपको पता है शिफ्टिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होगी वैसे ही सेम टू सेम, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन कहाँ को शिफ्ट कर जाएँगे, यहाँ को शिफ्ट कर जाएँगे, तो आपके पास क्या बन जाएगा फिर टेट्राहेड्रल, जैसे आपने न्यूक्लियोफाइल किया था ना सेम टू सेम वैसा ही है, बस अब यहाँ पे O H O H negative ले रहे हैं और कोई फर्क नहीं है, ठीक है। तो आपके पास क्या बन गया, देखो ये दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शिफ्ट हो गए थे, यहाँ पे ऑक्सीजन के ऊपर आ गए छः इलेक्ट्रॉन, तो मैंने छः बना दी और नेगेटिव चार्ज साथ में, ठीक है। अब साथ में यहाँ पे आपके पास क्या है, ओ आर डैश है, ठीक है, और यहाँ पे आपके पास क्या जुड़ गया, ओ एच जुड़ गया ग्रुप।
ठीक है। Now next step पे, नेक्स्ट स्टेप पे मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो है आपके पास आर सिंगल सी, ये ओ, ये ऐसे करके है नेगेटिव, और यहाँ पे है ओ आर डैश और ओ एच, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप पे क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप पे ये होगा, आपको बनाना क्या, आपको पता है जब Alkaline Hydrolysis करते हैं तो आपके पास बनता है R C O O negative plus R dash O H, यही बनता है ना, कार्बोक्सिलेट आयन बनता है एल्केलाइन पे, और ये अब आपको ये बनाना है। अब देखो क्या होगा कि ये जो इलेक्ट्रॉन होंगे ना, ये फिर से यहाँ आपको शिफ्ट कर जाएंगे इस बॉन्ड पे। अब जब इस बॉन्ड पे शिफ्ट कर जाएंगे तो आपको पता है कार्बन सिर्फ चार ही बॉन्ड बना सकता है, तो ये फिर ये बॉन्ड जो होगा ना, ये वाले जो इलेक्ट्रॉन होंगे ये, ये ऑक्सीजन खींच लेगा अपने पास, ठीक है, ये ऑक्सीजन खींच लेगा, तो आपके पास क्या बन जाएगा स्ट्रक्चर, फिर आपके पास इस तरह से आर लिख दिया मैंने सिंगल सी। अब यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आ जाएंगे, तो यहाँ पे क्या बन गया डबल बॉन्ड, और ऊपर क्या है ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन के पास बच गए चार इलेक्ट्रॉन, ठीक है, मैंने लिख दिए। अब यहाँ पे आगे आपके पास जब इसने इलेक्ट्रॉन अपने पास खींचे तो ये ओ एच को मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ठीक है। जब इसने अपने पास इलेक्ट्रॉन खींचे तो ये बॉन्ड तो खत्म हो गया, क्योंकि ये बॉन्ड क्या रिप्रेजेंट करता है दो इलेक्ट्रॉन, तो दो इलेक्ट्रॉन इसके ऊपर चले गए, तो मतलब ये पूरा की पूरा ग्रुप क्या हो गया आपका एलिमिनेट हो गया ना, ठीक है, क्योंकि ये बॉन्ड ही नहीं रहा, ठीक है। तो ये बन गया आपके पास फिर ओ और आर डैश, और ओ ने क्या खींचे हैं, इलेक्ट्रॉन खींच लिए, तो ओ के पास अब क्या हो गया इलेक्ट्रॉन ज़्यादा हो गया और साथ में नेगेटिव चार्ज भी आ गया, ठीक है, वैसे ही जैसे लीविंग ग्रुप लीव होता है सेम टू सेम वही है। अब ये हो गया। अब नाउ अब भी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है। अब देखो अब आपके पास ये बन गया, ठीक है, तो इसको मैं ले रहा हूँ R single C double bond O single O, इसको मैं ऐसे करके भी लिख सकता हूँ सिंगल ओ एच, ठीक है, और साथ में आपके पास क्या बना था, ये बना था, ये बना था आर डैश है ये, सॉरी, ठीक है, आर डैश, और यहाँ पे नेगेटिव चार्ज है। अब नाउ आपको पता है आपने क्या बनाना है, R C O O negative बनाना है। अब कैसे बनेगा आर सी ओ नेगेटिव, जब ये इलेक्ट्रॉन कहाँ को शिफ्ट करेंगे, ये यहाँ को शिफ्ट करेंगे, और ये यहाँ को शिफ्ट करेंगे तो हाइड्रोजन बच गया बेचारा अकेला, क्योंकि ये इलेक्ट्रॉन ले गया ऑक्सीजन खींच के अपने पास, तो ये हाइड्रोजन फिर ये जो नेगेटिव है, नेगेटिव स्पीसीज हाइड्रोजन को बोलेगी कि तू हमारे पास आ जा, मतलब इसके साथ ये रिएक्ट कर जाएगा, तो आपके पास आ जाएगा ये R single C double bond O single O, और यहाँ पे दो दो चार दो छः इलेक्ट्रॉन साथ में नेगेटिव चार्ज प्लस साथ में क्या बन गया आर डैश और ओ एच, ये अल्कोहल बन गया, ये कार्बोक्सिलेट आयन बन गया, ठीक है। और इस कार्बोक्सिलेट आयन को आप ऐसे रेजोनेंस हाइब्रिड के रूप में भी रिप्रेजेंट कर सकते हो। ऐसे एक सिंगल दो ऑक्सीजन होते हैं, एक टाइम पे यहाँ पे डबल बॉन्ड रहता है, एक टाइम पे यहाँ पे डबल बॉन्ड रहता है, मैंने आपको बता दिया। और एक टाइम पे यहाँ पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज रहता है, एक, एक टाइम पे जब दूसरा स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं तो यहाँ पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज रहता है, और साथ में ये आर डैश ओ एच बन गया आपका। तो ये था मैकेनिज्म आपका Alkaline Hydrolysis का, ठीक है। तो आप अभी इसका जो है फोटो ले सकते हैं यहाँ से स्क्रीनशॉट, ठीक है, तो ऐसे ही है पूरा की पूरा ये सिमिलर में। अब आपको साथ में भी आता है कि एविडेंसेस दो कि ये जो आपने मैकेनिज्म किया है इसके सपोर्ट में एविडेंसेस दो, प्रूफ दो हमें, ठीक है। तो सबसे पहले आपने क्या देना है कि काइनेटिक स्टडी। काइनेटिक स्टडी क्या है, दिस रिएक्शन, जो ये आपने रिएक्शन किया, this reaction follow second order kinetics. क्यों फॉलो की इसने सेकंड ऑर्डर काइनेटिक्स? बिकॉज जो यहाँ पे रिएक्शन रेट है ना, ये किन के ऊपर डिपेंड कर रहा है, ये डिपेंड कर रहा है concentration of your ester and O H negative, ठीक है, इन दोनों की कंसंट्रेशन के ऊपर डिपेंड कर रहा है। अब देखो यहाँ पे जो है ओ एच नेगेटिव क्या एक्ट कर रहा है एज योर रिएक्टेंट, ये वाले रिएक्टेंट होते हैं और ये जो बना आपके पास ये क्या बना प्रोडक्ट, तो ये ओ एच नेगेटिव ऐसे क्या था, ये कैटलिस्ट था, क्योंकि हम क्या कर रहे थे, मीडियम प्रोवाइड कर रहे थे एल्केलाइन, तो एल्केलाइन मीडियम के लिए हम ओ एच नेगेटिव को, बट यहाँ पे इसने अपना रोल कैटलिस्ट का कम दिया और क्या बन गया, ये रिएक्टेंट बन गया जाके, क्योंकि ये रिएक्ट कर रहा है ना, ठीक है, इनके साथ। तो ये ये जो रिएक्शन है, इस रिएक्शन का रेट जो है वो दो चीज़ों पे डिपेंड कर रहा है। अब दो चीज़ें कौन कौन सी है, एक तो ये एस्टर है और एक क्या है ओ एच नेगेटिव है। Hence the reaction rate depend upon the concentration of both ester as well as hydroxide ion, that's why this reaction follow second order kinetics, ठीक है, वही लिखा है मैंने ये। तो एक तो आपने एविडेंस दे दिया इसके सपोर्ट पे, दूसरा एविडेंस क्या दोगे आप, दूसरा एविडेंस दोगे आप isotopic labelling of oxygen experiment, कि जो ऑक्सीजन होते हैं, अब आपने कई बार किया होना ये जो आइसोटोपिक लेबलिंग आप करते हैं, ठीक है, तो लेबलिंग का मतलब होता है जैसे आपके पास ये कोई भी एस्टर ग्रुप एस्टर है, ठीक है, जैसे ये है इथाइल एसीटेट है, तो इथाइल एसीटेट में आपने इस ऑक्सीजन की लेबलिंग कर दी, मतलब इसको 18 ऑक्सीजन 18 कर दिया इसका, ठीक है, और साथ में ये किसके साथ रिएक्ट करेगा, ओ एच नेगेटिव के साथ, क्योंकि हम alkaline hydrolysis of ester study कर रहे हैं। तो जब ये रिएक्ट करेगा तो आपको पता है कार्बोक्सिलेट आयन बनेगा, तो C H three single C double bond O single O टूट गया, और साथ में ये जो C two H five O है ये एच के साथ जुड़ जाता है, आपको पता है, तो C two H five O H और ओ वो कौन सा वाला है, ये लेबलिंग वाला है ओ एच, तो ये क्या बन गया पूरी की पूरा लेबल्ड अल्कोहल बन गया। मतलब कि यहाँ पे जो आपने ऑक्सीजन के ऊपर लेबलिंग ली थी, यहाँ पे अल्कोहल बन जब बना तो हमें भी ऑक्सीजन के ऊपर पता लग गया कि ऑक्सीजन इस वाले मतलब लेबलिंग का है, एटीन लेबलिंग का है, ठीक है। तो ये इस तरह से भी आप आइसोटोप की जो आइसोटोप होते हैं आपके उसकी लेबलिंग करके जो है एविडेंस दे सकते हो Alkaline Hydrolysis of ester का। थर्ड एविडेंस है stereochemical studies. Acyl cleavage is also supported by stereochemical studies of alkaline hydrolysis of optically active ester जो आपने किया वो जो है इस स्टीरियोकेमिकल स्टडी भी आपका थर्ड एविडेंस है, उसको आप जो है वहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है। तो तीन एविडेंस बता दिया आपको, आप कोई दो याद रख लो या तीनों करने आपने तो तीनों कर लो, ठीक है, समझा मैंने आपको दिए हैं। नाउ अब हम नेक्स्ट वीडियो में Acidic Hydrolysis of ester करेंगे। Thank you.